नमस्कार दोस्तो मैं रुपेश कुमार और आप देख रहे हैं हमारा इंडुस्रियाल इलेक्ट्रिकल चानेल बोल बुल बुल दोस्तो आज का वीडियो में हम डीमप्या रिले के बारे में जानेंगे DMPR relay लगाने से क्या फाइदा मिलता है DMPR relay में हमको क्या क्या protection मिलता है DMPR relay का setting कैसे करते है कितना time पे यह operate करता है और कौन सा fault आए तो आपको कैसे पता चलता है फिर आपको कैसे troubleshoot करना है दोस्तो तो वीडियो को अंतक जरूर देखे दोस्तो आपको काफी कुछ knowledge मिलेगा और हाँ दोस्तो अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मैं आगे जितना सारा वीडियो लाऊं वीडियो अब तो डायरेक्ट पहुंच जाए दोस्तो तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज का वीडियो DMPR रिले के बारे में DMPR यानि दोस्तो डिजिटाल मोटर प्रोटेक्शन रिले या तो आप उसे intelligent motor protection रिले भी बोल सकते हैं सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तो DMPR रिले motor को क्या-क्या protection देता है इसका नाम motor protection रिले है दोस्तो यानि ये motor को protection देगा तो क्या-क्या protection मिलता है सबसे पहले overload protection होगा under current या under load उसमें भी ये protection देगा phase on balance में protection देगा stalling प्रोटेक्शन देगा लोक रोटर प्रोटेक्शन देगा फेज फेलियर में प्रोटेक्शन देगा और साथी साथ ग्राउंड फॉल्ट में भी प्रोटेक्शन देगा तो दोस्तों ओफरलोड क्या है जैसे आप बीमर लगाते हैं वाइमेटालीक रिले उसमें क्या होता है मान लीजे एक मोटर है ज तो वें मारे रिली को आप फुल करेंट के हिस सेट करेंगे और फिर जब यह उससे ज्ता एधा करेंट ल करेंगे तो यह पहलेंगे अंडर करेंट डीकॉपल हो तो उस टाइम क्या होता है और माल करेंट से और करेंट कम हो जाता है तो उसी कंडिशन को हम बोलेंगे अंडर करेंट या अंडर लोड कंडिशन उसी कंडिशन में भी यह रिले ट्रिप करेंगा अगर यह सेटिंग हम करेंगे तो उसी कंडिशन में यह रिले ट्रिप करेंगा फेज ऑनबालन्स। फेज ऑनबालन्स यानि जैसे एर वआई भी तीनो फेज ये तीनो फेज में बालांस करेंट जाना चाहिए। के लम público नहीं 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 कर दो गर्या नारro court ऐगा हो सकता हैं कहीं पे कुछ लुज हो गया होगा॥ हो सकता है मोटर का TV में कुछ लूज होगा अबार सर्किट में कहीं पे कुछ लूज होगा तो एक phase में ज़्याधा क्रेंड लेगा बाकी phase में कम क्रेंड लेगा तो उसी condition को हम बोलेंगे phase on balance तो अगर इसी condition आज़ाए तो भी ये relay trip करेगा दोस्तो तो यहाँ पे हो गया overload condition में trip करेगा, under load condition में trip करेगा, phase unbalance में trip करेगा अगला point है दोस्तो, stalling, stalling क्या है दोस्तो, stalling यानि माली ज़े motor चल रहा है और suddenly motor के उपर कोई load आ गया, suddenly load increase हो गया motor के उपर motor ले रहा है, 100 ampere ले रहा है, और suddenly load increase हो गया और motor का current उस्ताइम बढ़ जाएगा, और उस्ताइम motor का current 150 ampere हो गया तो उसी condition को हम बोलेंगे stalling condition, suddenly load increase हो गया तो यह भी उसी condition में relative करेगा, अगला protection है दोस्तो, lock rotor protection lock rotor यानि माली ज़े motor चल रहा है, motor का bearing siege हो गया या उसका rotor बिल्कुल नहीं गूम रहा है, इसी condition को हम बोलेंगे lock rotor यह condition में क्या होगा, motor जो normal current ले रहा होगा full load current से 3-400% ज्यादा current लेगा, माली ज़े full load current 100 A है तो जब भी motor lock हो जाएगा, तो suddenly current increase होगा 300 या 400 A लेने लगेगा, तो उसी condition में भी यह motor को trip करवा देगा अगला protection है दोस्तो, phase failure, यानि माली ज़े motor का 3 phase में supply जा रहा है एक phase माली ज़े open हो गया, या few चला गया, तो उसी condition में भी यह motor को trip करवा देगा यानि single phase condition में motor को trip करेगा, अगर single phase condition आ जाए तो motor का क्या होगा? motor जल जाएगा दोस्तो, ज्यादातर single phase में motor जल जाता है, तो उसका भी protection मिलेगा अगला protection है दोस्तो, ground fault, तो earth fault का भी protection DMPR relay में है दोस्तो तो generally yes, fault को हम protection कर सकते हैं, DMPR relay के जरिए है और DMPR relay का advantage है दोस्तो हम लोग, 30 phase का current को DMPR relay में एक display है, जिस से हम लोग, देख सकते हैं तीनो फेज का current को आँ देख सकते हैं, हमको क्लाम मेटर लगाने की ज़रुरत नहीं, तीनो फेज का current हम देख सकते हैं, आम मेटर लगाने की ज़रुरत नहीं, और उसका setting क्या-क्या है, setting को भी हम छेक कर सकते हैं, और कौन सा fault में ये trip हुआ है, जैसा कि युठ मैं बोला, कि motor तो आपका दिमाग में सिधा आएगा कि मोटर गूम नहीं रहा है, मोटर का बेरिंग जाम हो गया, या मोटर गेरबक साइड में जाम हो गया, उसकी बज़ाय से लोकरेटर आया, यानि ये मोटर जिस फॉल्ट में ट्रिप करेगा, आप उसी फॉल्ट का कंडिशन को चेक करें इसलिए से अगर लोड में ट्रिप हो ऑगया तो आप लोग सिधा शोचेंगे कि लोड ज़ादा हो गया, इसलिए लोड हो गया अगर लॉट강 में ट्रिप हो आएग तो आप सिधा उसी फॉल्ट से छेक करेंगे, तो यह आप आसानी से पता कर सकता है यह रिले अगर लगाएंगे तो रिले जिस भी कंडिशन में ट्रिप करेंगे आप उसी अकोडिंगली चेक करेंगे आपका दिमाग में ओही चीज़ आएगा कि लॉक्रेटर हुआ है मतलब यह हुआ होगा फेज फेलिर आ गया मतलब आप सिधा फ्यूज को चेक करेंगे अगर फ्यूज ठीक है तो आप लोग कंडाक्टर को चेक करेंगे kontaktor NONC नहीं हो रहा होगा अगर kontaktor सही है तो आप लोग isolator को check करेंगे isolator में हो सकता है सही तरीकिसे power supply floor नहीं हो रहा है kontakt नहीं हो रहा है उसको आप check करेंगे तो याимी clearly an indication मिल जायेगा कि यह fault method would have a trace दोस्तोब सबसे पहले आपको कुछ data input देना पड़ेगा आपको setting पहले set करना पड़ेगा कि आपको क्या क्या प्रोटेक्शन चाहिए और current level कितना होगा तो यह trip करेगा यह आपको सबसे पहले set करना पड़ेगा तो पहले अब भर लोड को हम क्या सेट करेंगे अगर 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 मोटर का फुल लोड खरेंट तो आप लोग 27 सेट करेंगे तो मोटर का अभर लड यारी आप जो सेड वाल्यविये होंगे पील लोड करेंट का अगर Kyoto stop करेंट जाएगा तो यह ट्रिप करेगा कितना टाइम पर ट्रिप करेंगा आप जो टाइम सेट किये होंगेilot ए तो यह खैलेदे पावोलोड oh ओन फेटर शने लेगा कि इसए ट्रिप करेगा करेगा है तीर सेकेंड के अंदर ट्रिप करवा देगा इन Łंधि सम्झने लगेगे गई क्यों ट्रिप करेगा कितना टाइम पे ट्रिप करेग ट्रिप करवा देगा स्टॉलिंग स्टॉलिंग यानि अगर आप स्टॉलिंग को 150 परसेंट सेट किये हैं तो जब भी 150 परसेंट से ज्याधा करेंड लेगा तो विदिन फाइब सेकेंड प्लस आपने जो अभरलोड का टाइम सेट किये थे ओ टाइम भी आड़ होगा उसी टा सेट किये होंगे उसी आप्योड आ जाएगा तो यह विदिन फाइब सेकेंड प्लस आपने जो अभरलोड टाइम सेट किया होगा उसी टाइम के अंदर यह ट्रिप करेंगा आर्थ फॉल्ट जब भी यह आर्थ फॉल्ट हो जाएगा मोटर कहीं पर ग्राउंड हो जाएगा या केबूल कहीं पर ग्राउंड हो जाएगा तो उसी कंडिशन में यह 0.05 सेकेंड से 1 सेकेंड का अंदर रिले ट्रिप करेंगा दोस्तों और आपको फिर कैसे सेटिंग करना है रिले का सेटिंग यानि रिले में आपको कुछ डाटा इंपुट देना पड़ेगा कैसे आप सेट करेंगा सबसे पहले हिसका मतलब की हैं कि Baptistर यानि आप रिले का करफ करना चाहते हैं इनवर्स कर्फ या इनवर्स सेटिंग करना चाहते हैं तो आईयोनु में पड़ेगा और डिक़िनक और देना चाहते हैं तो द 10 कर रोड़ेगा रिट्रेड कर तो आप मोटर का जितना फॉल्ड लोड करेंट है वह सेट करना पड़ेगा ओटी यानी अपरेटिग टॉम टाइम पर audit यहोगा जब फोल Ugh कंडिशन आएगा तो कितना टाइम पर अपरेट होगा तो आप 10 सेकंड सेट कर सकते हैं CTR यानि CT रेशियो जैसे मैंने बोला कि आपको CT रेशियो भी डालना पड़ेगा मालनी जे 300 बाइफ फाइफ सिटी है तो आपको CT रेशियो 60 सेट करना पड़ेगा अगर 200 बाइफ है तो 40 सेट करना पड़ेगा 150 बाइफ है तो आपको 30 सेट करना पड़ेगा यह CT रेशियो का सेटिंग आपको करना पड़ेगा उसके बाद STL जो आएगा ओहे दोस्तों मोटर का स्टोलिंग तो स्टोलिंग को आप 150 में सेट किजिए LOC यानि LockRotor 500 पर डाद माद प्वाट दोस्तों रिले में उसके बारे में बोल रहा हूँ जो डिस्प्लेक में जो आएगा अगर पड़ेख कि फैज फेलर हो गया है और फैज लेलर कास आपको हमेशा ऑन सेटिंग करना है पी यू यानि फैज ऑन बालंस फैज ऑन बालंस को आप 30 परसेंट कर सकते हैं या आपके हिसाब से आपके requirement के हिसाब से आप सेटिंग कीजिए EUC UC यानि अंडर करेंट अंडर करेंट को भी आप 30% सेट कर सकते हैं या तो अपने रिक्वार्मेंट के इसाफ सेट किजिए तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो में आपको काफी कुछ सिखने को मिला होगा अगले वीडियो में मैं आपको डियेंपर रिले का कैसे सेटिंग क करते हैं पूरा मैं आपको करके दिखाऊंगा तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें कॉमेट करके भी पूछ सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में नम अवस्कार